Probability sampling की तरीके पढ़ने के बाद इस मॉड्यूल में अब हम Non-Probability Sampling पे बात करते हैं, जिसको आपने नॉन रैंडम सैम्पलिंग भी हम कहते हैं। दोनों एक ही चीज़ का नाम है, आप Non-Probability कह लें या नॉन रैंडम कह लीजिए। यहाँ पे ये बात समझने की ज़रूरत है कि नॉन रैंडम सैम्पलिंग की ज़रूरत क्यों पड़ती है। ये हम इससे पहले इस बात का तफसीलन ज़िक्र कर चुके हैं, लेकिन क्योंकि अब हम गुफ्तगू शुरू करेंगे तो मैं यहाँ आपके लिए एक दफ़ा एक लाइन में उसका इयादा कर देता हूँ। हमें एट टाइम्स कुछ ऐसे टॉपिक्स पे रिसर्च करनी होती है जिस पे हमें पॉपुलेशन का पता ही नहीं होता, उसमें लोग ना कोई पॉपुलेशन का डाटा होता है और ना ही उससे मुतल्लिक लोग हमें विलिंगली हमारी रिसर्च में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। मैं रैंडमली सैंपल ड्रॉ कर भी लूँ तो जब उनसे कांटेक्ट करूँगा तो वो एग्री नहीं करेंगे उस बात से जिस बेसिस पे मैंने वो उनकी सिलेक्शन की। तो ऐसी सूरत में अच्छा, कई दफ़ा डिस्ट्रीब्यूशन आपकी पॉपुलेशन की इतनी अनइवन होती है कि आप रैंडम सैम्पलिंग के ज़रिए से रिप्रेजेंटेटिव सैंपल नहीं ले सकते। तो लिहाजा ऐसी तमाम सूरतों में हमें नॉन रैंडम Sampling Techniques की तरफ जाना पड़ता है। हम इस कोर्स में चार तरह की नॉन रैंडम Sampling Techniques पे बात करेंगे। ये चार से ज़्यादा होती हैं, मैंने चार वो मुंतखब की जो अक्सर औकात हम एजुकेशन के डिसिप्लिन में इस्तेमाल करते हैं। इनमें कन्वीनियंट सैम्पलिंग, पर्पसिव सैम्पलिंग जिसको कि जजमेंटल सैम्पलिंग भी कहते हैं एट टाइम्स, और फिर स्नोबॉल सैम्पलिंग और कोटा सैम्पलिंग, इन पे बात करेंगे। शुरू करते हैं हम इसको कन्वीनियंट सैम्पलिंग से। कन्वीनियंट के लफ्ज़ से देखिए जैसे ज़ाहिर होता है, कन्वीनियंट से मुराद है ये पॉपुलेशन, ये जितने सर्कल आपको स्लाइड पर नज़र आ रहे हैं ये किसी पॉपुलेशन को ज़ाहिर कर रहे हैं। मैं अपनी सहूलत के लिहाज से या कन्वीनियंस के लिहाज से आप कह लीजिए लोगों को अपने सैंपल में सेलेक्ट कर लेता हूँ। मिसाल इसकी हम यूँ ले लेते हैं, जैसे फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैं हॉस्टल में रहता हूँ और हॉस्टल में जो हमारा खाने का मेस है उसके खाने की क्वालिटी पे रिसर्च करना चाहता हूँ। अब अगर मैं हॉस्टल के तमाम लोगों से कोई भी सैंपल रैंडमली ड्रॉ करूँगा तो मुमकिन है कि उसमें से ऐसे लोग भी निकल आए जो कि हॉस्टल के मेस में रजिस्टर्ड हों लेकिन कभी यूज़ ही ना किया हो। क्योंकि आप हॉस्टल में जब एडमिट होते हैं यूनिवर्सिटी के तो आप मेस के लिए इंटाइटल तो सारे ही हो जाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो मेस यूज़ भी करते हों। तो मुझे तो मेस में खाने की क्वालिटी पर रिसर्च करनी है, तो मुझे तो वो लोग चाहिए जो मेस से खाना खाते हों।
ऐसी सूरत में मैं प्रेफर करूँगा कि मैं कन्वीनियंट सैम्पलिंग का इस्तेमाल करूँ बजाय मैं किसी भी तरह की रैंडम सैम्पलिंग के। और वो कैसे होगा कि मैं सुबह ब्रेकफास्ट के टाइम पे अपने मेस के गेट पे खड़ा हो जाता हूँ या वहाँ बैठ जाता हूँ और हर अंदर से बाहर आने वाले शख्स से दरख्वास्त करता हूँ कि जनाब आप मुझे खाने की या नाश्ते की क्वालिटी के बारे में एक छोटा सा क्वेश्चनर फिल कर दें या मेरे सवालों के जवाब दे दें। अब इस तरह से जो भी वहाँ से निकला मेस में से, इसका मतलब वो नाश्ता करके निकला है और वो उसका यूज़र है, तो मेरी एफ़र्ट जो है वो कम कम हो जाती है। मेरा सैम्पलिंग प्रोसीजर मुझे यूँ कह लें कि वेस्टेज उसमें नहीं होगी। जो लोग निकल रहे होंगे वहाँ से मैं उनसे इंफॉर्मेशन ले लूँगा और अपना क्वेश्चन फिल करवा लूँगा। अब इसमें हर एक को इक्वल चांस ऑफ सिलेक्शन नहीं मिला। मैं एक पर्टिकुलर दिन में या दो तीन दिन मैं वहाँ जाके बैठता रहा, दो तीन दिन जो लोग उसे इस्तेमाल कर रहे थे सिर्फ उन्हीं को चांस मिला कि वो मुझे जवाब दे दें। ऐसी सूरत हाल में जब मैं सैम्पलिंग करूं जिसमें इक्वल प्रोबेबिलिटी ऑफ सिलेक्शन नहीं है, बल्कि किसी और प्रेफरेंस के तहत किसी और करेक्टरिस्टिक को सामने रखते हुए मैंने लोगों का सैंपल सेलेक्ट किया, तो ये नॉन प्रोबेबिलिटी है, नॉन रैंडम सैंपल है। लेकिन एट टाइम्स मुझे, जैसी मैंने आपके सामने मिसाल रखी, इसके लिए यही सूटेबल तरीका था अपनी वेस्टेज को कम करने का कि मैं लोगों को सिलेक्ट कर लूँ और बाद में पता चले कि वो तो इसका पार्ट ही नहीं थे, तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए सबसे बेहतर था। इसीलिए आप देखिए कि स्लाइड पे जो डायग्राम बनी हुई है, अगर मैं रैंडमली पिक कर रहा होता तो ये जो कलर्ड सर्कल्स हैं ये स्प्रेड हुए होते पूरी पॉपुलेशन के अंदर। ये अब सिर्फ एक साइड से मैंने एक चंक ले लिया, तो ये मैंने अपनी कन्वीनियंस के लिहाज से लोगों को सिलेक्ट कर लिया अपने रिसर्च प्रॉब्लम को सामने रखते हुए। इस तरह के मामले में जो ख़तरा होता है वो ये है सैम्पलिंग में कि आप जब भी कन्वीनियंटली सैम्पल ड्रॉ करेंगे तो वो रिप्रेजेंटेटिव हो सकता है कि ना हो, पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट ना करता हो। तो इसका एक सिंपल सा हल ये है कि आप जब भी Non-Probability Sampling का इस्तेमाल करें, कन्वीनियंट सैम्पलिंग या कोई भी और किस्म की सैम्पलिंग नॉन प्रोबेबिलिटी, तो आप सैम्पल साइज़ को बड़ा कर दीजिए। और स्टैटिस्टिक्स में अगर आप किताबें पढ़ें तो अक्सर लिखा होगा उनमें कि अगर आपका sample size irrespective of the population, कि पॉपुलेशन कितनी है इसको कतई नज़र, अगर आपका सैम्पल साइज़ 320 को एक्सीड कर जाता है, इससे बड़ा हो जाता है, तो फिर जो नॉन रैंडम होने की वजह से इश्यूज़ क्रिएट होते हैं वो ख़ुद ब खुद मिटिगेट हो जाते हैं, वो ख़ुद ब खुद ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। तो आज का आसान हल ये है कि जब भी आप Non-Probability Sampling करें, आप सैम्पल साइज़ को बड़ा कर दीजिए ताकि आपके जनरलाइजेशन से रिलेटेड जो मसाइल हैं वो इस साइज़ की वजह से हल हो जाएं।